Mutual fund और Stock Market का क्या डिफरेंस है? देखो, Stock Market का मतलब है शेयर मार्केट, जो आप देखते हो ना, अब मार्केट बढ़ गई घट गई वगैरह वगैरह, वो है शेयर मार्केट। शेयर मार्केट में बहुत सारी कंपनियां लिस्ट होती है, मतलब बहुत सारी कंपनियां वहां पे होती है, वो अपना शेयर बेचती है, तो आप वहां पे उनके शेयर्स को खरीद सकते हो, उनके शेयर्स को बेच सकते हो। इस तरीके से शेयर मार्केट ऑपरेट होती है। अब Mutual Fund क्या आ गए, अब उन्होंने बना दिए, बड़ी बड़ी कंपनीज है, उन्होंने पैक्स बना दिए दस दस शेयर्स के अलग अलग टाइप के। अब क्या हो रहा है, जैसे कि मान के चलते हैं रिलायंस के दो शेयर ले लिए हमने, टाटा का एक शेयर ले लिया, डैश कंपनी का एक ले लिया, डैश कंपनी का एक ले लिया। अगर मैं पांचों शेयर इकट्ठे लूंगा तो मुझे दस हजार रुपये खर्च करने पड़ेंगे। अब मेरे पास दस हजार रुपये तो है ही नहीं, तो अब क्या हुआ, मैंने कहा मेरे दो हजार रुपये ले लो, उन्होंने कहा ठीक है दो हजार रुपये दे दो। तो दो हजार रुपये के अंदर मुझे इन पांचों का ट्वेंटी परसेंट मिल गया। बस ये वाला है Mutual Fund का सीन। Mutual Fund के अंदर क्या होता है, एक फंड है जिसको म्यूचुअली बहुत सारे लोग मिलके ले रहे हैं। This is mutual fund.